प्रपा सिंधु जै मोरिया, बुद्धी विधाता मोरिया, गडपती बप्पा मोरिया, मंगल मूर्ती मोरिया, गड़ेश चतुर्थी की हार्दिक शुक कामना आप सभी को आप सभी का वेलकम है, आपकी अपने चानल पर मैं हूँ यूटूबर साधना सोनी, हैपी विध सिंपल लाइफ, व्लॉग की स्टार्टिंग हो चुकी है, और मैंने सुचा चलो अभी गड़ेश चतुर्थी है, तो स्री गड़ेश करके ही व्लॉग का स्टार्ट करें, और य यहाँ पर मैं सभी भगवानों को तिलक कर रही हूँ, धूबत्ती हो गई है, आप देख रहे हैं, और यह देख सकते हैं, आप गड़ेश भगवान को, भगवान शंकर जी को, पार्वती मिया को, सब को मैंने ठीका वगरा कर दिया है, और अभी मैं आरती सब जगे घुमा हूँ, और आप लोग भी आरती ले लिजे फटा फट से, और सभी की जीवन में हमेशा सुख बना रहें, स्वस्त रहें, सभी मस्त रहें, ऐसी ही मेरी सुबकामना है, भगवान से ऐसी प्रातना है, तो अभी बस यहाँ पर पूजा हो गई है, फटा फट से, और मैं भी ति कामरा में देखके ही, अपने टीका वगएरा कर लिया है, मैंने तो यहाँ पर एक बार शांत मन से इश्वर को याद कर रही हूँ, और एक परक्रमा लगाऊंगी, हाना, तो बस हमारी पूजा हो चुकी है, डन, और अभी मंदर के कमरे के लाइट बंद, और अभी आप से मि मैं आपको सभी को हेलो हाई बोल रही थी, और पता है क्या है, देखिए मैंने यहाँ पहन रखी है, साड़ी, एक्चली होता क्या है ना, कि मुझे क्या है कि जब भी कोई ऑकिजनल होता है ना, तो मुझे साड़ी वियर करना बहुत ज़ादा पसंद है, बहुत ज़ादा, और वैसे मुझे ज़ादा है, डेली भी अच्छा लगता है, पर डेली बहुत ज़ादा, बतलब पॉसिवल ही नहीं है, बट ऑकिजनली साड़ी पहनना मुझे बहुत अच्छा लगता, जैसे कि आप लोगों को पता ही है, गड़े चतुर्थी का जो फैस्टिवल है, यह ब यह बहुत अच्छे से मनाया जाता है, और पता है क्या है ना, मैं थोड़ा सभी अगर रेड़ी हो जाती हूँ ना, तो बस मुझे फिर डांस सुझने लगता है, आप लोगों को पता ही है, कि मुझे डांसिंग वगएरा का, सिंगिंग वगएरा का बहुत ज़ादा शौक ह किसी की कम है, किसी की ज़्यादा पर टेंशन सब को है, और मैं क्या चाहती हूँ ना, कि मेरे चानल पर अगर आते हैं, तो थोड़ी देर के लिए आते हैं, बेसक पर एक खुशी लेकर जाएं, और जो चीज के लिए आते हैं, वो चीज आपको ज़रूर मेरे, हाना, एंटे देव जी घर पर नहीं है, बच्चे हैं, और मैं हूँ, तो मुझे बस सोच रही थी, यहाँ पोहा इस बॉक्स में मतलब फिनिश हो गया तो मैंने का चलो इसमें शिफ्ट कर देते हैं, तो यहाँ पर मुझे करना है ब्रेकफास्ट रेडी, और मैं सोच रही थी, एक तो हम पोहा बना लेते हैं, और जल्दी से बन जाता है, ठीक है, तो यहाँ पर मुझे भी लंच भी रेडी करना है, तो यहाँ पर मैं जा रही हूँ, पोहा बनाने सिर्फ तेन लोगों के लिए, अपने लिए और भच्चों के लिए, जैसे मैं बताया है, हस्बेन नहीं है घर प आईएगा, सौफ डाल कर पोहा बहुत ज़दा टेस्टी बनता है, बहुत ही ज़दा, मुझे बहुत ज़दा पसंद है, और भी मैंने सौफ डाल दी है, सौफ के बाद मैं आलू फ्राई कर रही हूँ, हाना, तो आप यहाँ पर यह देख सकते है, यह सौफ और आलू एक सा दाने का काम कर दिया है, मैंने क्या निकल रहा है मुझे आ तो यह देख लिजी आ चीनी चापती एड़ कर रहे हूं, और क्या ना मुझे ना मेरी यादत है, मुझे चाह नास्टे के साथ चाह बहुत जरूरी है, मेरे लिए, अगर मैं किसे दिन मतलब ऐसा होता है, चलो चा अब देख लीजिए अब चक्राइख आप देख क्ट्राइब रहूं मैं अगा हम प्याता है और प्याज मूणली करों पेख़ करें Volt से पेज कलेख प्यांत नायों से सब्सक्राइब दर्या सामनी मेरे इससा कि चीजह रहती है। पता नी क्यों मुझे नजर नी आती मैंने सामने प्लेट में रखा था कि मैं भूल ना जाओं और हुआ वही कि मैं भूल गई और यहां पर मैंने कहना कड़ी पत्ता एड़ कर दिया और इसमें मैंने प्याज एड़ किया है कड़ाई में और मुझे ना पता नी क्यों पोहे मे देखिए मैं उसमें कड़ाई में एड़ कर रहे हूं और पोहे में ही मैंने सारी चीज़े डाल ली थी सरसो के दाने नमक हल्दी मिर्च जो भी आपको जो भी मुझे पसंद था जो भी मुझे डानला था मैंने उसमें डाल लिया ठीक है और अभी यहां पर मैंने मुंफली फोड़ा बहुत यह थी सेतहर इद्धर अधर अधर होर जाता है प्ली 6 ऐजाता है वहत्ती के सवच कांटर करेंगी से और भी ओड़ा हो घखिए है तो यहां पर किचन कंटर सफ कर लूँकि बहूं हम अपना breakfast करेंगे तो आज मैंने आपके साथ अपना ये morning है जो routine वो share कर रही हूँ बताना आपको कैसा लगा ठीक है और चाइनल पे first time आये तो चाइनल को subscribe कर लिजी बैल आइकन के साथ और like छाप दीजेगा like छापने में कोई कंजूसी मत कीजेगा तो ये देखे दोनों तरफ मैंने एक तरफ चाइ चड़ा रखी थी और पूहा हमारा हो गया है तो एक बार उसको और देख लूँ थीक है तो यहाँ पे मैं वही देख रही हूँ कि हो गया है तो ठीक है फिर बतलब वह किया जाए serve किया जाए तो चलिए almost हो चुका है और बस चाय रहे गई है चाय को भी बंद कर देते हैं ठीक है यह देखिए चाय है तो अभी हम चाय को भी बंद कर देते हैं और यहाँ पे हम serve करते हैं अब अपना breakfast ठीक है तो मैं यहाँ पी यही कह रही थी कि यह देखिए पोहा देख लिजे पहले आप लोग लग रहा ना यमी यमी डिलिशियस तो हमारा पोहा रेडी हो गया है आई में ब्रेकफास्ट रेडी हो गया है तो चलिए सर्विंग का काम करते हैं और यहां एक बात जैसे मेरी बात रह जाती है पता नहीं क्यों दूसरी मैं अपना यह मौरनिंग डूटीन आज का आपके साथ शेयर किया है तो कैसा लगेगा बताना जरूर कॉमेंट करके जरूर बताना ठीक है तो यहां पे हो गया है बच्चों को भी मैंने दोनों प्लेट बच्चों की है और यहां पर यह मेरे लिए ठीक है यह देखिए बिल नमकीन डालना था मैं यह भूल गई तो चलो नमकीन भी डाल लेते हैं दोर बच्चों लोगों को नमकीन के साथ बहुत पसंद आता है मुझे भी नमकीन के साथ और इसमें फिर लेमन रस डाल दोना बहूत बहुत ज़या टेस्टी लगता है बट क्या है बच्चे लोग नह देखिए मैं अपने लिए चाय दे रही हूं बच्चों को चाय वगरा से कोई मतलब नहीं है यह देखिए चाय हो गई और ब्रेकफास्ट हो गया हमारा यह पोहा तो यह देखिए एक बार मैंने का चलो आपको बैक कैमरे से भी दिखा दिया जाए और थोड़ा पास से दिखा दिया जाए और यह मिर्च है ना यह मिर्च मैं ने पहले नहीं राली थी क्योंकि बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा इस पाइसी है यह मिरच तो इसे मैं उपर से ही ले लूंगी तो यह है चाय और यह है पेला ब्रेक्वास्ट को जो मैंने बनाया है। जो देखते हूं काके कैसा बनाएँ है। चेटी अगा। सामने टीवी चल डे उसमें नजर जारी बार बठते इवी चल डे ना। WILL बनायाँ है। तली मत बस्तोर जोर्इब का आईब ब्रेक्वास्ट करों में चुछा है और अब मैं जा रही हूं इनको कोचिंग छोड़ने के लिए है ना कोचिंग चोड़े जा रही हूं तो अब मैं सोच रही हूं व्लॉग का यहीं पर आंड कर दूँ तो आज का व्लॉग आप लोग पसंद आया है तो प्लीज लाइक सब्सक्राइब करने ला बैल आइकन के साथ ताकि आने वाली हर लेटस्ट वीजियो की नोटिफिकेशन आपको बराबर मिलती रहे और कॉमेंट करके बताना आज का वीडियो आपको कैसा लगा और मैं मिलती हूं आपसे अपने नेक्स्ट व्लॉग में तब तक के लिए हसते रहे हैं मुस्कुराते रहे हैं क्या करें रजीता नजीता ऐसे से कर रहे है चो रजीता पाई बोल दो बाई बाई मिलती हूं नेक्स्ट व्लॉग में तटा और नजीता कट कर रहे है